श्री गणेशाय नमः। आज हम बात करेंगे मिथुन राशि के बारे में। 21 जुलाई से 27 जुलाई तक 2024 सात दिन की राशिफल। अचानक बदलेगा आपका भाग्य। तो हम बात करेंगे मिथुन राशि के स्वामी बुध ग्रह है। बुध ग्रह जो कि बहुत शुभ ग्रह माने जाते हैं, ज्ञान, बुद्धि, व्यापार के विशेष कारक माने जाते हैं। अगर आपकी जन्म कुंडली में या किसी की जन्म कुंडली में बुध ग्रह मजबूत है, उच्च राशि में बैठे हैं, शुभ स्थान में बैठे हैं, तो आपको बहुत अच्छे लाभ प्रदान करते हैं। व्यापार आपका बहुत अच्छा रहता है। आपने कभी किसी को भी देखा होगा, किसी मनुष्य का व्यापार बहुत अच्छा चलता है, तो आप समझ सकते हैं कि बुध ग्रह की विशेष कृपा उन पे है। तो आपने विशेष ध्यान देना है, बुध ग्रह का उपाय करना है, क्योंकि आपके राज स्वामी हैं, तो आपने हमेशा ध्यान देना है। तो हम बात करेंगे जो आपके राज स्वामी हैं, बुध ग्रह कहाँ बैठे हैं, सिंह राशि में, यानी कि सूर्य देवता के घर में आपको अच्छे लाभ देंगे। तृतीय स्थान ये कि पराक्रम स्थान माना जाता है, लाभ स्थान माना जाता है, जिससे आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। बुध ग्रह की सप्तम दृष्टि भाग्य स्थान में पड़ने से आपका भाग्य मजबूत होगा, विशेष रूप से आपको व्यापार में लाभ होगा, सौ प्रतिशत लाभ होगा आपको। वहीं बात करेंगे सूर्य देवता कर्क राशि में बैठे द्वितीय स्थान में, तो चंद्रमा के घर में सूर्य देवता भी प्रत्यक्ष है और चंद्रमा ग्रह भी प्रत्यक्ष है, तो आपको बहुत अच्छे लाभ देंगे। वहीं बात करेंगे शुक्र ग्रह द्वितीय स्थान में बहुत अच्छे लाभ देते हैं, क्योंकि यहाँ आय का स्थान माना जाता है, जिससे अचानक धन की प्राप्ति होगी, लॉटरी होगी, कोई सी भी अगर आप जॉब करते हो, नौकरी करते हो, व्यापार करते हो, तो आपको जरूर लाभ प्राप्त होगा। वहीं बात करेंगे हम मंगल ग्रह और देवगुरु बृहस्पति भी आपको अच्छे लाभ देंगे। वहीं बात करेंगे अगर हम शनि महाराज जी की, अगर आप पहले से अच्छे कर्म करते हो तो आपको बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा, क्योंकि भाग्य स्थान में शनि महाराज जी अपने ही घर में बैठे हैं, जिससे आपका भाग्य खोलेंगे शनि महाराज जी, आपको विशेष लाभ देंगे। तो इसलिए आपने अच्छे कर्म करने हैं, सबकी मदद करनी है, सबकी सेवा करनी है, सबका आदर सम्मान करना है। तो आपने विशेष उपाय करने हैं, भगवान श्री गणेश जी की पूजा करें, भगवान गणेश जी को दुर्वा घास चढ़ाए। आपने प्रतिदिन भगवान श्री गणेश जी की पूजा करनी है, आपकी मनोकामना पूर्ण होनी होगी। क्योंकि जब भी देवी देवता को कष्ट आते हैं, परेशानी आती है, तो भगवान श्री गणेश जी का ध्यान करते हैं, उनकी मनोकामना पूर्ण होती है। आपने बुधवार के दिन विशेष रूप से माँ भगवती दुर्गा जी की पूजा करनी है और माँ भगवती को मंदिर में जाकर नारियल चढ़ाना है। नारियल यानी कि सिरफल, जिसे हम जटा नारियल बोलते हैं, तो आपने हिला के देखना, उसमें ज़रूर पानी होना चाहिए, बिल्कुल सूखा ना चढ़ाइए।
इससे आपके सारे रास्ते खुलेंगे। अगर आपकी जन्म कुंडली में या वर्तमान में कोई दशा चल रही है, जैसे कि शनि महाराज जी की, राहु की, केतु की, तो आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा। ये ग्रह आपको कष्ट नहीं पहुंचा सकते, जो भी दोष है दूर होंगे। माँ भगवती की, माँ भगवती दुर्गा की पूजा करने से आपकी रास्ते खुलेंगे, आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। इसलिए आपने यहाँ उपाय जरूर करना है, सबका आदर सम्मान करना है, सबकी सेवा करनी है, माता पिताजी का आशीर्वाद प्राप्त करना है। विशेष रूप से आपकी हर मनोकामना जरूर पूरी होगी।